हेलो दोस्तों, Property Gurukul चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और ये चैनल आपको Real Estate में एक्सपर्ट एडवाइस देने का काम करता है और Real Estate में ट्रेनिंग देने का भी ये प्लेटफॉर्म है। और ये India में अलग तरह का प्लेटफॉर्म है, सिर्फ यही एक प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी जाती है। और मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate books का author and motivational speaker. आज का जो टॉपिक है real estate के एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को Contract Farming को लेके बनाया। वैसे तो ये चैप्टर मैंने अपनी किताब Property Guru में लिख चुका हूँ मैं इसको, पर वो किताब Punjabi में है। हो सकता है आप सभी को Punjabi में प्रॉब्लम हो पढ़ने की, पंजाब वाले तो पढ़ लेंगे। तो इसलिए मेरा मन में था, मन में आया कि ये Contract Farming की जो टॉपिक है आपके साथ डिस्कस करूँ। Contract Farming क्या है सबसे पहले तो ये देखना है, फिर वाई पीपल शुड प्रेफर, लोगों को इसको प्रेफर क्यों करना चाहिए। पहले तो Contract Farming का मतलब है कि किसी की प्रॉपर्टी है और कोई बंदा उसमें हकाई करने वाला है, बुहाई करने वाला है या उसकी जो भी सिंचाई करने वाला है, वो दोनों में कॉन्ट्रैक्ट होता है। वो कॉन्ट्रैक्ट पैसे के रूप में भी हो सकता है, कई बार फसलों के रूप में भी होता है, जिसमें पंजाब में पहले चलता था लगान वगैरह चलता था, उसमें ठेका बोलते हैं पंजाब में, और या बटाई भी बोलते हैं। बटाई का मतलब है फसल के रूप में, और यदि हम ठेका हो तो पैसे के रूप में हम उसको क्या कंपनसेशन देते हैं। और ये जो Contract Farming का चैप्टर है ये मेरे को अपनी किताब में क्यों देना पड़ा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा आजकल ग्रो कर रहा है और आप जो मेरे व्यूअर्स हैं यूट्यूब चैनल के, वो इससे काफ़ी फ़ायदा उठा सकते हैं। कैसे काम करना है, सपोज मैं real estate में काम कर रहा हूँ और मेरा जो इंटरेस्ट है वो खेती करने में भी है, मतलब मैं खेती भी कर, कर सकता हूँ और real estate में मैं काम भी कर रहा हूँ। तो कोई आदमी ऐसे हैं जिनके पास ज़मीन बिकी, खेती वाली ज़मीन बिकी या उन्होंने बेच दी या अक्वायर होगी और वो पैसा पड़ा है उनके पास, पैसे से वो प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, वो एग्रीकल्चर लैंड ही खरीदना चाहते हैं, वो प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं जिसमें एग्रीकल्चर की फसल होती हो। तो वो सिंपल बात यह है कि वो एग्रीकल्चर लैंड खरीदने के लिए तैयार हैं, लेकिन उनके पास मैनेजमेंट की कमी है। तो उनको एक गुड मैनेजर चाहिए। गुड मैनेजर का मतलब है किसी को प्रॉपर्टी किराए पे देंगे, ठेके पे देंगे, मुनाफे पे देंगे या रेंट पे देंगे, उसमें से उनको अच्छी आमदन आनी चाहिए।
तो इसमें Contract Farming और जो हमारे पंजाब में ठेका सिस्टम चलता है या हरियाणा में भी ठेका सिस्टम चलता है, उसमें क्या अंतर है, उसके बारे में ये वीडियो है आज। तो अंत तक वीडियो में बने रहना। ये मैंने लिखा है पंजाब और हरियाणा कंपैरिजन किया है और ये दूसरे स्टेट्स। ये रेट ऑफ प्रॉपर्टी जो मैंने लिखा है एग्रीकल्चर लैंड का, इसको एग्रीकल्चर लैंड से ही मिलाना है आपने। ट्वेंटी लाख टू चालीस लाख पर एकड़, मतलब बीस लाख से लेके चालीस लाख रुपए एकड़ में यहाँ पर खेती वाली ज़मीन का रेट है। तो उसके बाद जो इनकम है, इनकम का मतलब रेंट के रूप में या लीज मनी के रूप में या ठेका मुनाफा जो भी आप कह सकते हो उसको, उसके रूप में या कॉन्ट्रैक्ट मनी जिसको बोल सकते हो उसके रूप में यहाँ पर चालीस हज़ार पचास हज़ार के आसपास ही मिलता है। कैलकुलेशन करके देखें, यदि हम चालीस लाख रुपए वाली ज़मीन लें और चालीस हज़ार रुपया हमें ठेका मुनाफा मिले तो इसका मतलब सीधे तौर पर एक लाख से हमें एक हज़ार रुपये सालाना आमदन होती है। चालीस लाख की ज़मीन और चालीस हज़ार रुपये ठेका, एक या पचास हज़ार भी ठेका हो तो एक रुपये से एक हज़ार से लेके बारह सौ पचास तक, बारह सौ पचास रुपये तक आपको आमदन होती है एक लाख से। अब दूसरे स्टेटों में आ जाओ, मैंने लिखा रेट ऑफ प्रॉपर्टी रुपीज़ पाँच लाख। पाँच लाख मैंने हायर साइड पे लिखा है क्योंकि मैंने 2018 में एक ऐसी प्रॉपर्टी भी देखी थी जो सिर्फ एक लाख रुपए एकड़ में मिलती थी। एक लाख वाले एकड़ वाली भी प्रॉपर्टी मिलती है, मिल सकती है, चलो थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा, लेकिन यदि हम 10 साल पुराने चले जाएं, 10 साल पीछे चले जाएं तो एक लाख में तो बड़े आराम से प्रॉपर्टी मिलती थी। ये आइडिया आया कहाँ से? नाभा से कोई जिंदल फैमिली है, तो वो आदमी प्रॉपर्टी का काम करते हैं, उसके साथ ही साथ वो Contract Farming का काम करते हैं। मेरे साथ उनकी मीटिंग हुई थी, तो मीटिंग में उन्होंने बताया कि हमने मदुराई में पंजाब के किसानों को ज़मीनें लेके दी हैं, मदुराई तमिलनाडु में। तो वो ज़मीनें वो कह रहे जी हमने एक लाख रुपए में पर एकड़ में खरीद के दी हैं उनको, और जो उनका ठेका मुनाफा है यहाँ से हम उनको तीन गुना या चार गुना देते हैं। वो लालच में आते हैं ना लोग कि अब वहाँ पर यदि यहाँ, यहाँ पर चालीस हज़ार रुपया चालीस लाख का आ रहा है, यदि वहाँ चालीस लाख रुपया लगा दो तो यह समझो सोलह लाख हो गया, तो सिंपल इससे ज़्यादा हो गया, चार गुना से भी ज़्यादा हो जाएगा इसका। तो ये, ये यदि वहाँ, वहाँ पर जो प्रॉपर्टी उन्होंने एक लाख में ली, हमने भी सतासठ हज़ार रुपये एकड़ में ली थी राजस्थान में, उसका जो मुनाफा था बीस हज़ार रुपये के आसपास था। मतलब एक लाख रुपया लगा के यहाँ पर आपको बीस हज़ार रुपये आएगा एकड़ में, या चलो पाँच लाख आज की डेट में लगा लो, पाँच लाख रुपये लगा के आपको बीस हज़ार रुपये आएगा, और यहाँ चालीस लाख रुपये लगा के आपको एक हज़ार रुपये आएगा। डिफरेंस चार गुना का हो गया कम से कम। ये हायर साइड पे चल रहे हैं और हम इधर मिनिमम साइड पे चल रहे हैं। चार गुना से ज़्यादा, चार पाँच गुना ज़्यादा जो ठेका है यहाँ पर मिलता है दूसरे स्टेटों में।
प्लस जो एप्रिसिएशन है, एप्रिसिएशन होने के चांसेस भी रहते हैं। पंजाब में तीन साल, पाँच साल, दस साल पहले, दस साल पहले साठ लाख रुपए तक ज़मीन का भाव हो गया था खेती वाली का, लेकिन वो मंदा पड़ने की वजह से आज बीस लाख से चालीस लाख रुपए मैंने लिखा है। चालीस लाख भी हायर साइड पे हो सकता है बीस लाख पच्चीस लाख में। मैंने एक अपने वीडियो पहले भी दी है रेट का कंपैरिजन कि एक आदमी ने साठ लाख पचपन हज़ार को ज़मीन ली थी और बाईस लाख को बेच के आया, और एक बंदे ने, साबू नाम के बंदे ने राजस्थान में ज़मीन ली थी, सतासठ हज़ार में ली थी और वो पाँच लाख में बेच गया। मतलब डेढ़ करोड़ से उसने नौ करोड़ रुपया बना दिया। ये मेरी वीडियो पड़ी है, आप डिटेल के लिए उसको देख सकते हो और इसमें मैं उसका लिंक जो है इसके डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। सो सिंपल बात यह है कि यहाँ पर पैसा लगाने वाला आदमी खुश हो जाता है, जो इन्वेस्टर है, कि उसकी आमदन जो चार गुना बढ़ गई, क्योंकि सारा आदमी पैसे के लिए काम कर रहे हैं। चार गुना से भी ज़्यादा, मतलब मिनिमम चार गुना, उससे ज़्यादा कहीं भी बढ़ सकती है। लेकिन ध्यान हमें ये रखना है, यदि मैं मतलब उसका प्रॉपर्टी ले रहा हूँ तो मैंने ये देखना है प्रॉपर्टी में फसल हो रही है या नहीं हो रही। अब ये देखने वाली बात यह है, चाहे, चाहे आप यहाँ पर लाख रुपए वाली ज़मीन ले लो, खेती वाली पाँच लाख वाली ले लो और यहाँ पचास लाख वाली ले लो, फसल एक जैसी ही होनी है यदि उसमें खेती होती है। लेकिन पिछ दस साल पर पुरानी एक वीडियो में, दस साल पुरानी एक केस है, वो मैंने डिस्कस किया था कि गढ़शंकर पंजाब में किसी बंदे ने, नीरज अरोड़ा नाम के बंदे ने, जो अबोहर में रहता है और उसकी बहुत बड़ी कंपनी थी, उसने भी यहाँ पर ज़मीन खरीदी और ख़रीद के जो इन्वेस्टरों ने मतलब उसको पैसे दिए, उनके बदले में उसने ज़मीन बारह लाख रुपए एकड़ में देने के बदले में एक लाख बीस हज़ार रुपया पर ईयर उनको लीज मनी देनी थी। लेकिन इस ज़मीन में कोई फसल नहीं हो रही थी, कुछ भी नहीं हो रहा था और ये हमें डाउट लग रहा था कि ये, ये इनकी डील है जो सिरे नहीं चढ़ सकती, क्योंकि ज़मीन की जो प्रोड्यूस है वो जीरो है और हम देने के लिए एक लाख बीस हज़ार रुपये तैयार हो गए, तो कितनी देर दे पाएंगे, नहीं दे पाएंगे। तो हमने ये देखना कि जो ज़मीन हमने लीज़ पे लेनी, ऐसी ज़मीन जो किसी इन्वेस्टर को लेके देनी है और हमने दोबारा ठेके मुनाफे पे लेनी है अपने नाम पे, तो उसका मतलब ये है कि उसमें फसल हो रही है कि नहीं हो रही। कई लंबे समय के लिए हमें मिल जाते हैं, पाँच साल दस साल के लिए लीज़ मिल गई, तो हम कई बार उसमें बागबानी कर लेते हैं, कुछ और कुछ चीज़ें कर लेते हैं, डेवलप कर लेते हैं उसको उसी तरीके से उस फसल के हिसाब से। सो हमने ये ध्यान रखना है, ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म, बहुत अच्छा आपके लिए पॉइंट साबित हो सकता है। यदि आप चालीस लाख की बजाय चार लाख रुपए वाली ज़मीन ढूंढ लो और उसमें बीस हज़ार रुपया ठेका मुनाफा हो जाए और बीस हज़ार में से आप उसको दस हज़ार रुपये भी दे दोगे खरीद मतलब ज़मीन के असली मालिक को, तो, तो भी वो खुश हो जाएगा।
आपको भी पैसे बच गए और उसके भी पैसे बच गए। ज़मीन की प्रोड्यूस है, जो ज़मीन की फसल है वो उतनी होनी है। सो उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि इसमें डायरेक्ट हमारी इनकम जनरेट हो सकती है। यदि ये टॉपिक आपको अच्छा लग रहा है तो इसको वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और इसके ऊपर चर्चा करना, दबा के चर्चा करना कि ये आपको किस तरीके से Khushhali की तरफ लेके जा सकती है। आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में दे सकते हो, नए टॉपिक पर वीडियो वो भी कमेंट बॉक्स में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा दो, ताकि इस तरीके की जो आपको करोड़पति बना सकती है ये वीडियो मिस ना हो जाए। दोस्तों आज के लिए इतने ही। पढ़ते हैं हम तभी आगे बढ़ते हैं, पढ़ेगा India तभी तो बढ़ेगा India. आपका होस्ट, आपका दोस्त Rajwant Singh Mohali. Thank you very much.